जब से सेबी ने small cap funds को लेकर थोड़ी सी गाइडलाइंस को स्ट्रॉन्ग करने की बात कही है small and mid cap funds को लेकर, तभी से जितने भी एक्सपर्ट्स हैं या फिर यूट्यूब के एक्सपर्ट्स हैं जो वीडियोस बनाते हैं या फिर नॉर्मली जो रियल में एक्सपर्ट्स हैं, सब लोगों का यही हो चुका है small cap funds को Exit करे, लार्ज कैप की तरफ मूव करे, स्मॉल कैप में या तो इन्वेस्ट ना करे या लिमिटेड इन्वेस्टमेंट करे, मिड कैप में लिमिटेड। देखो एक चीज़ मैं यहाँ पे क्लियर क्लियर आप लोगों को बताना चाहता हूँ, क्वेश्चन भी बहुत सारे आ रहे हैं इसको लेकर कि क्या small cap fund को Exit कर दे, लार्ज कैप में इन्वेस्ट कर ले, फ्लेक्सी कैप में इन्वेस्ट कर ले। ऐसे भी क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा कमेंट बॉक्स में एकदम भर चुके हैं। ये जो चीज़ है ना, जो सेबी कह रही है या दूसरे लोग कह रहे हैं, देखना मैं कई सारे वीडियोस में आपको कहता हूँ कि जब आप 10 साल 15 साल के लिए इन्वेस्ट करते हो, स्मॉल कैप में कर सकते हो इन्वेस्ट, मार्केट की नॉइज से बच के रहना, शोरगुल से बच के रहना। जो मैं नॉइज शोरगुल की बात कहता हूँ ना, वो यही नॉइज शोरगुल है। डेफिनेटली आपने अगर स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट किया है तो तीन चीजें, तीन चार चीजें जो आपने ध्यान में रख के इन्वेस्ट की होगी। कम से कम तो आपका इन्वेस्टमेंट पीरियड 8 से 10 साल का होगा कम से कम, उससे पहले छूना नहीं है पैसों को, ठीक है। पहला ये टिक है गोल, तो आपने स्मॉल कैप में इन्वेस्ट किया है। दूसरा, आपको पता है कि इस टाइम पीरियड में वॉलेटिलिटी बहुत ज़्यादा होगी अगर आपने स्मॉल कैप के अंदर में इन्वेस्ट किया है तो। स्मॉल कैप के अंदर इन्वेस्ट किया है तो बहुत ज़्यादा पैसे ऊपर नीचे, लॉन्ग टर्म में ग्रोथ मिलेगी लेकिन बहुत ज़्यादा वॉलेटिलिटी के साथ, ठीक है। तीसरा, इमरजेंसी में आप पैसे को विड्रॉ कर सकते हो लेकिन वो पैसा पॉजिटिव में होगा नेगेटिव में होगा ये आपको पता नहीं होगा। आज इन्वेस्ट किया, 4 साल बाद आपको अगर इमरजेंसी आ गई, उस पैसे को विड्रॉ करना है तो कर सकते हो, लेकिन 4 साल बाद आपका पैसा पॉजिटिव में ही होगा, निगेटिव में नहीं होगा, ऐसा नहीं है। हो सकता है 4 साल बाद आपका पैसा निगेटिव में हो। तो ये सब कुछ चीज़ें। पांचवा एक और मैं पॉइंट बता देता हूँ, लिक्विडिटी आपको समझनी चाहिए कि स्मॉल कैप के अंदर में लिक्विडिटी का थोड़ा सा रहता है रिस्क, लेकिन वो भी जब ये इमरजेंसी टाइप ऑफ विड्रॉल करना चाहते हो तो, अगर लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करना है 10 साल 15 साल के लिए और धीरे धीरे विड्रॉ करना है तो वहां पे भी लिक्विडिटी का दिक्कत नहीं होता। तो ये सारी चीज़ें अगर आप समझ के आपने इन्वेस्टमेंट किया है small cap fund के अंदर में, मैंने आपने किसी ने भी किया, ये सारी चीज़ें समझ के, तो उसको कुछ भी अभी स्टेप उठाने की जरूरत नहीं है जब तक कि गोल कंप्लीट ना हो जाता है। तो 2020 में इन्वेस्टमेंट स्टार्ट की थी, अगर 20 साल 2040 तक का गोल है, 2024 में नॉइज को देखकर डर के किसी और की बात सुनकर Exit करने की कोई ज़रूरत नहीं है। 2040 का गोल है तो 2040 तक एसआईपी करनी है या फिर लमसम किया हुआ है तो इन्वेस्टेड रहना है। 2030 तक का गोल है तो 2030 तक रहना है लमसम या फिर एसआईपी चल रही जो भी चल रही वैसे ही।
यही सब चीजें होती हैं जिसके बारे में हमेशा मैं वार्न करते रहता हूं कि मार्केट के नॉइज से बच के रहना है, मार्केट के नॉइज से बच के रहना है। News, media, YouTube videos, Facebook videos, post Instagram पे, इन सारी चीज़ों को देखकर डरने घबराने की ज़रूरत नहीं है। सेबी जो, सेबी ने जो बातें कही हैं या सेबी जो स्टेप्स उठाएगी उससे क्या होगा, small cap funds की जो सिक्योरिटी है, जो लिक्विडिटी की प्रॉब्लम हो सकती है, हुई नहीं है अभी तक कभी, लेकिन हो सकती है, वो और ज़्यादा अच्छी हो जाएगी और ज़्यादा ठीक हो जाएगी। तो सेबी जो काम कर रही है उससे आपने जिस फंड के अंदर में इन्वेस्टमेंट किया आपका पैसा और ज़्यादा लिक्विड और ज़्यादा सिक्योर हो जाएगा। तो ये और अच्छी बात है। तो सेबी जो कर रही है उससे आपको और फायदा होगा। लेकिन मार्केट के अंदर में ऐसी न्यूज़ इस तरीके से बना के स्प्रेड की जाती है कि आपको ये चीज़ें अच्छी लगने के बजाय आपको इन चीज़ों से डर लगने लगता है। तो अगर 15 साल 20 साल का गोल है, इन्वेस्टमेंट कर रखा है, टाइम पीरियड इतना है, तो बिल्कुल कुछ करने की जरूरत नहीं है। आराम से कुर्सी पे बैठ के चाय पीने की जरूरत है। अगर चाय नहीं पीते तो जूस पीने की जरूरत है। आपको कुछ भी स्टेप उठाने की जरूरत नहीं है। म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट ही इसीलिए किया है, अपना दिमाग बहुत ज़्यादा उसके अंदर घुसाना ना पड़े। एएमसी लेवल पर जो सारी चीज़ें हैं वो फंड मैनेजर्स वगैरह देख रहे हैं, जो सिक्योरिटी रेगुलेटरी चीज़ें हैं वो सभी देख रही है। हमें कुछ करने की जरूरत नहीं, हमें बस पेशेंस के साथ अपनी इन्वेस्टमेंट बने रहना है उसके साथ, ताकि Exit ना करे, रोके ना, चेंज ना करे। नॉइज से बच के रहना है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, नॉइज से बच के रहना है।